येस वेल्कम बैक तु दे सेश्चिन हाँ जेसे ये जड़े सिफरां फाइंड करनी है विल्कुल ठीक है जी शिफरां कितना फाइंड करनी है याद केडे केडे वर नंबर पूट करांगे आंसर ये जीरो बनेगा आप आपकी करना पूट तेट इक्वड टूट पूट नई करना है एक्सकामध करना एक्सकामध करणा है लिए एक्सकामध कर्णाओ नाल 4 x कोममन क ठीक है जी होन आइदर फॉर एक्स जीरो मतलब एक्स जीरो आजएगा यहां फिर एक्स प्लस टू जीरो टू प्लस टू अधर जाके माइनस टू बंदे काई दिया दो सिफरां गया ने कि जे अपा इस बहु पाद वे जिस पॉलिनॉमियल विच जीरो फिल कर देया तद भी आंसर जीरो बंद है तो जेकर इसी इस माइनस टू फिल कर देया तद भी जिरो बंद है दिया सिफरां गया ओके जी थैंक यू फॉर जॉइनिंग देशन अगें ठीक है टेक्निकल अररर आ जंद है कधी-कधी नेक्स्ट क्वेश्चन कर देया जेकर दो काती बहु पाद ज एक सिफर एक सिफर माइनस दो है तां के दा मोल पता करो ते बहु पाद की है साटकॉल 3x केर प्लस kx माइनस 2 If minus 2 is 1 of the 0, if minus 2 is 1 of the 0 of this polynomial then find the value of k If minus 2 is 1 of the 0 of polynomial, polynomial 3x square plus kx minus 2 then find the value of k Then find the value of k, yes, हरी अब के दा मोल पता करो जी के दी value find करो जेकर a दी 0 है, 0 है that means minus 2 minus 2 जदो सिफिल कर देया, x दी जगते अगर a px है that means p minus 2 is 0, अगर a px है that means p minus 2 is 0, इंदा मतलब एही हुंद है न, answer कोई बच्चे 5 solve कर रहे है, कोई minus 5 solve कर रहे है ते आनल चेक करो पच्चे अपने अपने answers की मतलब है कि जे 2 का तिबहु पदी की सिफर minus 2 हुआ, इदा मतलब माइनस 2 जड़ाया गया है, और फिल करने answer polynomial दा 0 बांद है, वो satisfy हो रहे है पूरा पूरा, तो असी की कर देया, इदे फिल कर देने है, let us fill this equation 3, x दी जगते आगया minus 2 दा square, k x दी जगते minus 2, minus 2, ठीक है, and put that equal to 0, हाँ जी, minus 2 दा square, square is always positive, जी, so 4 आगया, 4, 3 is a 12, हाँ, minus 2 आगया, 2 k, minus 2 is 0, हाँ, जी, 12 पे चो 2, minus कर देया, ते साटकोल के नांद 10, minus 2 k, plus 10, equal to 0, so minus 2 k is minus 10, minus minus cancel from both side k is plus 5, plus 5, जिनना बच्चेयां दा answer है, उनना दा बिल्कुल ठीक है, जी, answer is not minus 5, देखो, एक एननी के गलती करके, असी question जो number जड़े हो, गवाब है ने, ठीक है, minus 2, जोड़ों सी इस फिल की, तत्या, अनल चेक करना है, कि 12 पी चो 2, minus की ते साटको, plus 10 आया, ठीक है, जी, जिनना दा plus सी, होड़ा, प्लस दा 10 होदर जागे, minus दा 10 होजेगा, so it is minus 2 के, minus 10, so एजड़ा, minus minus cancel होजेगा, so जड़ों की A is 5, जी, बिल्कुल ठीक है, जी, जिनना दा answer, 5 है, next question, हाँ, जी, इफ, alpha plus beta is 3, and alpha minus beta is 1, find polynomial, find the quadratic polynomial, एदा की मतलब है, एँ होड़ा, असी कित्दा करना है, बहुपद बता करो, दो काती बहुपद बता करो, हाँ, जी, alpha plus beta is 3, and alpha, alpha ते beta जी, roots ने, पहला जी, आपर roots, find कर लिए, उस तबाद, आसी, दो काती बहुपद, बढ़े, राम ना, find कर सकते है, यह जी, alpha plus beta is 3, alpha minus beta is 1, हाँ, जी, केड़े-केड़े, पचे आनो, equation solve करने आ दिया है, जिननों simultaneous equation solve करने आ दिया है, यह तो alpha ते beta दी value, मेंनों find करो, करके दस्तों, तो अडिकोल जीड़ा है, I'm giving you 30 seconds, बड़ा different जी, question है, तो अडिकोल जीड़ा है, question मेंनों लगदा में ले आया है, okay, मैं यह तो बिल्कुल समझा आ रही है, देखो है, एह हो जो question आ गया, हुन तुसी की करोगे, यह तो alpha plus beta मनलत तुही कोगे कि सिफ्रा दा जोड मेंनों दितता है, पर सिफ्रां दा जीड़ा है, कटा हो भी दितता है, minus दितता है, गुणन फाल नहीं दितता होया है, तो मतलब होगे न confused, confusion होगी नहीं, तो एद्दा दे question नहीं सी इतता कितना करना, देखो, असी इते side दे लिख लिए, जो जोड़ा जोड़ांगे थे 2 alpha, 3 जोड़ांगे थे 4, 2 अधर जाके डिवाइड होएगा थे alpha जीका 4 over 2, alpha किना आजेका 2, 2, alpha किना आगया, 2, होगे थे alpha नुमें 2 फिल करा, 2 विच की जोड़ांगे 3 पांजे, बीटा इस 1, ठीक है जी, तो सिफ्रांदा जोड, सिफ्रांदा जोड ते मेरेकोल 3 रहने ही रहने है, तो सिफ्रांदा गुणनफाल किना आणा है, 2 multiply by 1 किना आणा है, 2, सिफ्रांदा, सो फाइनल आंसर मेरा की बनना है, x square minus 3x plus 2, सारे बच्या ने x square minus 3x plus 1 लिख्या, पर सारे कोल आंसर सी, x square minus 3x plus 2, ठोड़ा ये unique question सी, ठोड़ा जहाटके सी, ठोड़ा पा critically सोचना सी, कई बचे कहारे हैं सानु बिल्कुल समय नहीं आ रहा है, we do not understand anything, ओके, मैं दुबारा repeat कर दिया, देखो, question तो अनुमें दिता है कि, अगर alpha plus beta 3 है, alpha minus beta 1 है, तो उसी एक बहुपत पता करो, quadratic polynomial find करो, होन तो अनु पले खा पागया, तो अनु लगा, सिफरां दा जोड़ उपर है, सिफरां दे गुणन फाल नीचे है, पर एददा नहीं सी, सिफरां दा difference दिता हो यासी, ठीक है जी, difference of zeros दिता हो यासी, एदेच की करना पहना सी, सानू, alpha, beta, find out करना पहना सी पहला, सो एदे बेच की किता सी, add अब करते, जो दो सी add करते हैं, opposite sign वाले कट्टे जान दे है, plus beta ना minus beta कट्टे आ गया, alpha and alpha become 2 alpha, 3 plus 1 become 4, alpha किन आ गया 4 over 2, मतलब alpha किन आ गया 2, अगर alpha 2 है तो beta 1 है, एदेच पूट करो, हुन देखो, सिफरां दा जोड़ते हैं, मेरकोल 3 रहना, पर सिफरां देड़ा गुणन फाला है, multiply करो गे 2 नू 1 देना आल, सो 2 आजेगा, सो इट इस एक स्कूएर माइनस 3 एक स्प्लस 2 है, जिन्हान नहीं समझा है, रिवाइस करो, इन्हों कौपी त्या खुद सॉल्व करन दी कोशिश करो, हाँ जी, येलेमिनेशन मैथड ना किता, बिल्कुल ठीक, इड़ा मर्जी मेथड लगालो, त्विड़ा इक्वेशन सोल्व करन लई, त्विड़ा मर्जी मेथड लगालो, वट्रव यू फाइजी हाँ, हाँ जी, होमवा क्वेशट लिखो जी, होमवा क्वेशन, If alpha and beta are zeros of polynomial x square minus 4x plus 1 then find the value of 1 over alpha plus 1 over beta minus alpha beta. Jekar alpha at beta bahu pad x square minus 4x plus 1 de cifar han 1 over alpha plus 1 over beta minus alpha beta. This is the homework question. So here we go. What was the last child? What was the shining star? Please, let me suggest that the shining star is anti-seech. So now we have to keep this name. Okay, the child, if you like to know that the mission is married, the child will be the shining star and anti-seech. We will change the name. So, let me give you your suggestions. Okay, keep something unique to the name. The child will be the shining star. Okay. The last child asked me a question. 1.2 exercise was question number 7. Okay. 1.2 exercise was question number 7. The child is starting to be the shining star. And the child will be the shining star. And the child will be the shining star again. So, if we find LCM, the answer was right. The answer was 36 minutes. And I am very happy. A lot of children have given a good answer. And the next step is 14588. That means 14588. That means 625 divided by the decimal form. So, the answer was 23.3408. The child has given the right answers. And the child has given the quickly answers. It means quick and right. All right. Now, the name is Chandan Kumar is the first one. Avanchika Sharma, Bhumi, Simranjit Kaur, Aarti Sharma, Rachna, Sukhpal Kaur, Arshadeep, Mansi, Harpreet Kaur, Harshdeep Mal, Sneha, Gurmeet Kaur, Rohit, Navdeep Kalsi, Mehak, Sarabjit Kaur, Jaspreet Singh Aulak, Nirmala Rani, I think she is from Frostburg, Arshdeep Kaur, Krishna, Krishma. पलक पुनम, रोताश कुमार, और पुनीत कुमार. ठीक है जी? यह जड़े साथे जड़े जड़े बच्चे ओ ने जिनना ने बिलकुल ठीक answer देते हैं. और मैंने उमीद है कि इस question भी solve करके तुसी जल्दी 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 आँसर दो होगे. सो असी उन आपने जड़े गीस दूसरी पॉडी चाड़ चुके हैं, असी second chapter नूँ खतम कर चुके हैं, polynomials नू एदे विच्च वह ब्लू पृरिंट दे अकॉड़े काफी टार्गेट कर चुके हैं. तो च्प्टर नमबर वन ते च्प्टर नमबर टू नू तो फुली रिवाइस करो, तो यड़ा थाट अगल टाइम रहागा, तो तुमॉरो इस यो विकली टेस्ट, तो जिनननो वास्तविक संख्यामार रियल नंबर्स देख वेरी है, नेक्स ट्रॉपिक इस ओविएसली और थर्ड चैप्टर, ठीक है, असी सीक्मेंस दे नाली चलना है, तो अगर तुसी थोड़ा पढ़के आओगे, प्लानिंग करके आओगे, तन इट विल बी मुच पैटर फो यू, तो अड़ी बहुत अच्छी त्यारी हो सकेगी, तो असी अपनी एगली क्लास मिलांगे, जल्दी तो अनों इनफार्म करांगे, और वीक लिए जैसी एक क्लास ही राख रहे हैं, एवरी वेंच्डे, हर बुद्धवार एक क्लास लगया करेगी, तो अड़ी, साध्य पांच वजे, सो तुसी क्लास लगया करो, सो ओधे एनना टाइम तो रहे है कि तुसी जड़ाया, ओव रिवाइज करो, वह वह लगा टॉपिक अपना रिवाइज करो, board, paper, question, bank, बिल्कुल fully थियार कर लो, जो तो असी real number किते, सारे questions, real number दे, cover कर लो, जो तो असी polynomials किते, सारे questions दे, polynomial दे, तो उसी cover कर लो, ठीक है, so, असी की करांगे, third chapter, बिल्कुल, trigonometry दी भी बारी आएगी, do not worry, ठीक है, panic ना करो, ते, जड़े, जो असी कर रहे हैं, slowly, slowly, आपा, जड़ाएगा, फाइनल्स मू टार्गेट कर रहे हैं, ठीक है जी, so, everybody, please take good care of yourself, we will see you in the next class, goodbye everyone